यहाँ पर किलिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन पर किलिक करें हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ एक बहुती सुन्दर सलवार मोहरी डिजन सेर करूंगी तो देखे मोहरी बनाने के लिए मैंने बुकरम ली है और इसको मैंने कपड़े के उपर प्रेश से चिपका लिया है अगर आपकी चिपकने वाली बुकरम नहीं है तो आप इस पे सिलाई भी लगा सकते हैं इसके बाद मैंने एक ही कपड़ा लिया है तो इसको तो मैं एक साइड में रख दूँगी और इस बुकरम की जो चोड़ाई है वो मैंने रखी है तीन इंची यह आप देख सकते हैं और लंबाई आप अपनी मोहरी के हिसाब से ले सकते हैं इसके बाद मैंने दोनों साइड में थोड़ा थोड़ा कपड़ा एक्ष्टर लिया है इसकी मैं बाद में कटिंग करूँगी अब हम इसको सीधी साइड से रखेंगे और इसका बीच सेंटर करेंगे तो यहाँ पे एसे सीधी साइड में रखेंगे और देखे हमको कपड़े का बीच सेंटर नहीं करना है हमको बुकरम का बीच सेंटर करना है तो हमारी बुकरम देखे इतने पे है तो यहाँ पे हम 20 सेंटर निकालेंगे तो यहाँ पे 1.5 इंच पर निसान लगाएंगे और इसमें हम बीच बीच में ऐसे छोटे छोटे से निसान बना देंगे और देखें 20 सेंटर मैंने इसका निकाल लिया है इसके बाद मैंने डिजाइन बनाने के लिए पट्या बनाई है यह आप देख सकते हैं इसकी जो चोड़ाई है वो मैंने पोना इंच रखी है आप इसकी चोड़ाई एक इंच भी रख सकते हैं और यह मैंने डबल कपड़े में बनाई है यानि कि नीचे की साइड मैंने कपड़ा लिया है अपनी सलवार वाले कपड़े में से और एक कपड़ा लिया है मैंने किरिन कलर का तो इसकी लंबाई ये जो मैंने 4 इंच रखी है आप देख सकते हैं इसके बाद देखिए हम इनको A से 20 सेंटर से मिलाते हुए रखेंगे और जहां पर हमने निसान लगाया है वहां पर हम सिलाई लगाएंगे इस तरह से बिलकुल बराबर रखते हुए B सेंटर में हम सिलाई लगा लेंगे और इसी तरह से हम पूरे के उपर अटेज कर लेंगे तो ये मैंने सारी पट्टी अटेज कर ली हैं आप देख सकते हैं इसके बाद में देखिए हम यहां से एसे पलटते हुए इन पे सिलाई लगाएंगे तो यहां पर आपको अच्छे से नोक बनानी है और इस तरह से सिलाई लगानी है और इसी तरह से हम सारी पट्टियों को मोडते हुए इन पे सिलाई लगा लेंगे आपको ध्यान रखना है लूज नहीं रखनी है एकदम टाइट खीज के आपको इसकी नोक बनानी है तो इसी तरह से मैं सारी पट्टियां पलटके सिलाई लगा लूँगी तो देखे एक साइड से मैंने सारी पट्टियां पलटके इन पे सिलाई लगा ली है अब मैं इस साइड से भी ऐसे ही मोडते हुए इन पे सिलाई लगाऊंगी ये देखे और यहां पे जितनी हमारी बुक्रम है उसी के उपर आपको सिलाई लगानी है जो भी एक्ष्टा कपड़ा है वो छोड़ देना है तो इसी तरह से सारी में ये साइड भी कम्प्लीट कर लूँगी तो देखिए मैंने दोनु साइड से अपना डिजाइने जो कम्प्लीट कर लिया है आप देख सकते हैं अब इसके बाद जो भी एक्ष्टा कपड़ा है इसकी हम कटिंग कर लेंगे और देखिए ये डिजाइन कम्प्लीट हो गया है अब हम अपनी सोरी हम वो कपड़ा लेंगे जो हमने पहले वो कपड़ा एक साइड में रख दिया था तो यहां पर हम इस कपड़े को ऐसे रखेंगे और ध्यान रखना है जो ये सिलाई ये आपकी सिलाई के अंदर आजानी चाहिए और अब यहां से जो भी एक्ष्टा कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे हलका सा मार्जन रखते हुए हम इसकी ऐसे कटिंग करेंगे और अब इसको ऐसे नीचे की तरफ मोड़ते हुए इस पे सिलाई लगाएंगे अब देखिए यहां पे आप चाहें तो यह पाइपिंग कोई दूसरे कलर के कपड़े से भी लगा सकते हैं आप कोई दूसरे कलर का कपड़ा भी इस्तमाल कर सकते हैं मैंने सेम कलर का कपड़ा लिया है अब यहाँ पे हम एक सिलाई बिल्कुल इसकी किनारी पे लगाएंगे और इसके बाद हम यहाँ पर भी इनको एसे अटेज कर लेंगे कपड़े को और बुक्रम को इस तरह से अब यहाँ पे जो भी एक श्टा कपड़ा है इसके हम कटिंग करेंगे और इसके बाद हम इसको अपनी सलवार के उपर attach करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज समझाना चाहूंगी जैसे आप यह design बना रहे हैं तो आपको जितनी चोड़ाई की मोहरी बनानी है उतनी आपको अपनी सलवार की length कम रखनी है जैसे हमने यहाँ पर 3 इंच की मोहरी बनाई है तो 3 इंच की length हमको अपनी सलवार में से कम करनी होगी क्योंकि यह मोहरी attach होने के बाद हमारी सलवार की length बढ़ जाएगी तो इसलिए आप cutting करती समय अपनी सलवार की length कम रखें अब इसके बाद यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे और अब हम इसको सीधी side से पलट लेंगे तो इस तरह पलटते हुए हम यहाँ पर भी दो सिलाई लगाएंगे जैसे हमने नीचे की side लगाई है और देखे यह हमारा design बन के तयार हो गया है आप देख सकते हैं अब इसी तरीके से हम अपनी दूसरी side की महरी को भी तयार कर लेंगे तो यह तयार होने के बाद में कुछ इस तरीके से दीखेगी यहाँ पर देखे जितनी चोड़ाई के आपको महरी रखनी है उतनी आप चोड़ाई रख सकते हैं तो यह डिजाइन बनके हमारा complete हो गया है आप देख सकते हैं कितना सुंदर डिजाइन बनके तयार हो गया है अगर आपको यह डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ जरूर शेयर करें आपने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें उससे आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोट्पिकेशन मिलती रहेगी और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही फिर में लेंगे कोई नए डिजाइन के साथ थेंक यू